Assalamualaikum viewers, हाँ जी तो मैं हूँ हिना। आज का टॉपिक है कि कोरोना से darnana nai larhna hai। ये एक जंग है जो हमें जीतनी है। ज़रा सोचें ये कैसी जंग है और हमें कैसे जीतनी है। इसके लिए किसी बॉर्डर पे जाने की ज़रूरत नहीं, बल्कि अपने अपने घरों में रहकर इसको जीतना है। हाथ में पिस्टल उठाकर नहीं, बल्कि हाथों में ग्लव्स पहनकर इसको जीतना है। बॉम्ब को मुंह से खोलकर चलाना नहीं, बल्कि अपने फेस पर फेस मास्क पहनकर इस जंग को जीतना है। इस जंग में दुश्मन के पास जाने की ज़रूरत नहीं, बल्कि सोशल डिस्टेंस रखना है दो मीटर तक। है ना सोचने वाली बात। अब हम बात कर लेते हैं कोरोना वायरस की हिस्ट्री की। सबसे पहले 2003, फिर 2012 और फिर 2019 को नोवल covid-19 के नाम से दुनिया के सामने आया है। 2003 में हिस्ट्री के मुताबिक ये वायरस कैमल्स के ज़रिए यानी कि ऊँटों के ज़रिए एक इंसान में मुंतकिल हुआ था, जिसके बाद ये एक इंसान से दूसरे इंसान में मुंतकिल हुआ। ये कोरोना वायरस की पहली किस्म है जो 2003 में सामने आई थी। इस वायरस में भी शदीद बुखार, खांसी, गले में दर्द और सांस की दुश्वारी के साथ साथ वॉमिटिंग और डायरिया जैसे सिम्टम्स सामने आए थे। इस वायरस ने भी बहुत सी जानों को अपनी लपेट में लिया था। हिस्ट्री के मुताबिक ये वायरस भी चाइना से ही फैला था और अच्छी बात यह है कि इसकी research के बाद वैक्सीन बन गई थी और ये कंट्रोल में हो गया था। 2012 में कोरोना वायरस की दूसरी किस्म दुनिया के सामने आई। ये वायरस भी चाइना से ही दरियाफ्त हुआ और कहा जाता है कि ये वायरस चमगादड़ से बना था, लेकिन ये भी कंट्रोल पा गया। अब बात करते हैं covid-19 यानी नोवल कोरोना वायरस की। research के मुताबिक चाइना के वुहान शहर की सी फूड मार्केट से ये वायरस निकला है। ये चाइना के माहिरीन का कहना है, लेकिन कुछ ममालिक का कहना है कि चाइना इस बात को छुपा रहा है। दर हकीकत ये वायरस चाइना के वुहान शहर की मेडिकल लैब से निकला है, जहां पर बैट्स के ऊपर कुछ साइंटिस्ट research कर रहे थे और सुनने में आया है कि इस दौरान एक बैट ने साइंटिस्ट के ऊपर हमला कर दिया। इस तरह से ये वायरस चाइना के साइंटिस्ट के अंदर मुंतकिल हो गया।
क्या चाइना वाकई ही इस बात को छुपा रहा है? अगर आप भी यही सोचते हैं तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। क्या covid-19 की वैक्सीन तैयार हो गई है? अगर तैयार हो गई है तो अभी तक ये दूसरों तक क्यों नहीं पहुंची? जी हाँ, चाइना ने ये वैक्सीन तैयार कर ली है। ये वायरस चाइना से फैला और चाइना ने ही इसकी वैक्सीन को तैयार कर डाला। ये बात सच है कि वैक्सीन तैयार हो चुकी है, लेकिन इसके प्रोसेस में अभी भी तीन से चार महीने लग जाएंगे। अल्लाह से दुआ है कि जल्दी से इस वैक्सीन का प्रोसेस मुकम्मल हो और दुनिया की रौनकें वापस आ जाएं। आमीन। अगर आप भी यही चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में आमीन लिख दें। Doctor Lie कौन था, उसने क्या किया था और उसके साथ क्या हुआ, जानिए अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।